नमस्कार दोस्तों, Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। एमसीक्यूज वीडियो की इस कड़ी के अंदर ब्लड CLOTTING FACTOR और CLOTTING MECHANISM से संबंधित कुछ एमसीक्यू हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। प्रीवियस वीडियोस के अंदर हमने रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम के एमसीक्यू और इसके अलावा जो है हमने blood group system ABO and RH जो दो सिस्टम थे उसके एमसीक्यू जो है वो सॉल्व किए थे। थ्योरेटिकल पोर्शन के अंदर हमने ब्लड CLOTTING FACTORS के बारे में पढ़ा, हमने CLOTTING के मैकेनिज्म को पढ़ा। अब इनसे संबंधित कुछ एमसीक्यू जो एग्जाम में आए हुए हैं और जो इंपॉर्टेंट रहते हैं उनके बारे में हम आज इस वीडियो के अंदर विद रैशनल पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले which tube is use in coagulation testing. Coagulation या CLOTTING, COAGULATION हमने बोला what is COAGULATION, तो थिन ब्लड का थिक हो जाना COAGULATION कहलाता है। या सबसे बेस्ट डेफिनेशन की थी कि COAGULATION एक प्लाज्मा की प्रॉपर्टी है जिसके थ्रू सोल्यूबल फिब्रिनोजन कन्वर्ट होता है इनसोल्यूबल फिब्रिन के अंदर, उसको COAGULATION या ब्लड CLOTTING बोलते हैं हम। किस ट्यूब को यूज करते हैं इसको टेस्ट करने के लिए, तो आपने ब्लड सैंपल लेना है तो कौन से ट्यूब में भेजेंगे टेस्ट करने के लिए। फर्स्ट वन है हिपेरिन ट्यूब, सेकंड वन है ईडीटीए ट्यूब, थर्ड वन है सोडियम सिट्रेट, फोर्थ वन है सोडियम फ्लोराइड। देखिएगा क्लिनिकल सेटिंग के अंदर चार तरह की ट्यूब्स वहां पे काम में ली जाती है, है ना, फोर तरह की ट्यूब होती है, जिसके अंदर इन चार ट्यूब के अंदर एक ट्यूब जो होती है वो ईडीटीए ट्यूब होती है। ईडीटीए ट्यूब जो है उसका जो टॉप होता है, जो ढक्कन होता है ऊपर का, वो पर्पल कलर का होता है। कैसे कलर का? पर्पल। और ये ट्यूब यूज की जाती है फॉर दी हीमोग्राम टेस्ट, और वो सारे टेस्ट जिसमें ब्लड क्लॉट नहीं होना चाहिए उस टेस्ट में, लाइक पीबीएफ और हीमोग्राम, हीमोग्लोबिन और कंप्लीट ब्लड काउंट और आरबीसी, ये सब चेक करने के लिए। हिपेरिन जो है वो किसी ब्लड टेस्ट की ट्यूब में अवेलेबल नहीं होता है। पर्पल कलर के अलावा जो है ब्लू कलर की ट्यूब होती है और ब्लू टॉप वाला ट्यूब होता है जो जो है काम में लिया जाता है फॉर COAGULATION पर्पज। और ये ट्यूब जो है इसके अंदर होता है सोडियम सिट्रेट, जिसका टॉप ब्लू है उसमें सोडियम सिट्रेट होता है, और ब्लू टॉप की ट्यूब का काम होता है COAGULATION टेस्टिंग के लिए। COAGULATION टेस्टिंग के लिए टेस्ट करते हैं PTINR and APTT test, PTINR और एपीटीटी टेस्ट, और ब्लू टॉप वाले सोडियम सिट्रेट उसमें अंदर होता है। इसके अलावा जो है वहाँ पे येलो टॉप का ट्यूब होता है जो कि प्लेन ट्यूब होता है, उसमें किसी तरह का एडिटिव नहीं होता है। और एक ट्यूब जो होता है वो ग्रे कलर का होता है जिसमें सोडियम फ्लोराइड होता है। ये ट्यूब का कलर ग्रे होता है। और ये एफबीएस जो शुगर होती है, blood sugar, fasting blood sugar और रैंडम ब्लड शुगर, उसके टेस्ट के लिए काम में लिया जाता है। हमें यहाँ पे COAGULATION के बारे में पूछा, इसलिए जवाब क्या बनेगा, सी, सोडियम सिट्रेट। नेक्स्ट है which vitamin when deficient will cause prolong coagulation. COAGULATION में जिस विटामिन का रोल है उसी की डेफिशिएंसी से COAGULATION प्रोलॉन्ग होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन है सी, बी ट्वेल्व, ए और के। तो बिल्कुल सही जवाब है, बहुत सारे लोग इसको बहुत अच्छे से जानते हैं। विटामिन के जो होता है कुछ CLOTTING FACTOR को एक्टिवेट करता है, जिसमें सेकंड, सेवन, नाइन और टेन उसका एक्टिवेशन करता है। अगर ये नहीं होगा तो CLOTTING FACTOR activate नहीं होंगे तो coagulation की जो मैकेनिज्म है वो कंप्लीट नहीं होगी और उसकी वजह से ब्लीडिंग जो है वो प्रोलॉन्ग हो जाती है। इसलिए विटामिन के जो है उसकी डेफिशिएंसी से, विटामिन की डेफिशिएंसी से प्रोलॉन्ग हो जाता है coagulation. नेक्स्ट है the process by which platelet and plasma protein. Platelet is the thrombocyte जो कि प्राइमरी प्लेटलेट प्लग बनाती है, और plasma protein that content CLOTTING FACTOR जो कि सेकेंडरी प्लेटलेट प्लग बनाते हैं बाय फिब्रिन मैशवर्क। और इस प्रोसेस को जिसमें फिब्रिनोजन अल्टीमेटली फिब्रिन में कन्वर्ट होता है क्या कहलाता है? coagulation, haemostasis, vasoconstriction और हीमोफीलिया। तो it's coagulation. Coagulation is the plasma property. Coagulation जो है वो प्लाज्मा की क्या है, प्रॉपर्टी है, जिसमें नॉन सोल्यूबल फिब्रिनोजन जो होता है, सोल्यूबल फिब्रिनोजन जो होता है वो नॉन सोल्यूबल फिब्रिन में कन्वर्ट होता है, और इसी प्रोसेस को हमने coagulation बोला। तो यहाँ पे पूछा ये है कि वो कौन सा प्रोसेस है जिसमें फिब्रिनोजन जो है वो फिब्रिन में कन्वर्ट होता है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? coagulation. Haemostasis, vasoconstriction और हीमोफीलिया यहाँ पे रॉन्ग आंसर है। A is the correct one. Next one है factor three is also known as CLOTTING FACTOR. सबके हमने नाम पढ़े, एपीटी, सीएलएस, एसीएस, पीएचएफ, ये हमने नाम वहाँ पे देखे। Fibrinogen, prothrombin, thromboplastin, calcium labile stable, anti haemophilic factor, Christmas, Hageman's factor और fibrin stabilising factor, plasma antecedent. तो इस तरीके के सारे CLOTTING FACTOR हम यहाँ पे डिस्कस किए। थर्ड CLOTTING FACTOR का नाम यहाँ पे पूछा है। फर्स्ट है prothrombin, that is second CLOTTING FACTOR, thromboplastin that is third one, fibrinogen, prothrombin and thromboplastin. Fibrinogen is the first CLOTTING FACTOR and fibrin is the soluble, uh, insoluble fibrinogen is known as fibrin. तो यहाँ पे आंसर क्या बन गया? Thromboplastin, third CLOTTING FACTOR. Next one है which mineral is essential for coagulation. Vitamin K की हमने वहाँ पे बात की, CLOTTING FACTORS की हमने बात की, ऐसा कौन सा मिनरल है जो coagulation में एसेंशियल है? Have you any idea? Yes yes yes, बिल्कुल, काफी लोग बिल्कुल सही है। Calcium is the minerals, very good, calcium is a minerals and coagulation के एस्पेक्ट में बहुत ज्यादा रोल है। Calcium is also a vitamin CLOTTING FACTOR है ना, फोर्थ CLOTTING FACTOR.
कैल्शियम ही होता है। फर्स्ट वन है sodium, it's not sodium, it's calcium, very good, it's potassium and chloride. तो ये बाकी जवाब गलत है यहाँ पे। कैल्शियम वो मिनरल्स है जिसका कहाँ रोल होता है, कोएगुलेशन के प्रोसेस के अंदर रोल होता है, इसलिए इस मिनरल्स की एसेंशियलिटी होती है बॉडी में, ये कोएगुलेशन को अच्छे से कराने में मदद करता है कैल्शियम। एक्सटेंसिव और इंट्रिंसिक दोनों पाथवे में हमने पढ़ा है। प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर जो है उसको बनाने का श्रेय किसको जाता है, कैल्शियम को। नेक्स्ट वन है clot which form in a blood vessel. एक ब्लड वेसल है और उसके अंदर क्लॉट बन गया। नाउ देखो ब्लड वेसल के अंदर प्लेटलेट बनाती है प्राइमरी प्लेटलेट प्लग, और फिब्रिन मैसवर्क उसके ऊपर जब बनता है तो उसको बोलते हैं सेकेंडरी प्लेटलेट प्लग। ये जो सेकेंडरी प्लेटलेट प्लग जो बना है वो अगर ब्लड वेसल के अंदर है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के अंदर है, है ना, ब्लड वेसल के पाइप के अंदर है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के अंदर है, तब तक इसको हम बोलते हैं थ्रोम्बस। और अगर ये इससे बाहर चला गया है तब हम इसको बोलते हैं क्लोट। यहाँ पे पूछा है क्लोट जो अंदर बनता है तो उसको क्या बोलेंगे, थ्रोम्बस। तो embolus is a movable thrombus. अगर थ्रोम्बस ब्लड में चलने लग जाए ना, ब्लड के साथ में बहने लग जाए तो उसको एम्बोलस कहते हैं। थ्रोम्बस, इट्स थ्रोम्बस जो लोकलाइज होता है। थ्रोम्बस और एम्बोलस में यही फर्क होता है कि थ्रोम्बस जो है वो नॉन मोबाइल होता है और एम्बोलस जो होता है वो मोबाइल होता है। मोबाइल थ्रोम्बस को एम्बोलस कहते हैं। स्टेबल है तो, तो वो थ्रोम्बस ही है। क्लॉट जो होता है वो ब्लड वेसल के अंदर नहीं होता है, बाहर होता है। प्लेटलेट जो होती है वो प्राइमरी प्लेटलेट प्लग बनाती है, इसको ये नाम नहीं देते हैं। तो thrombus is the correct one, B यहाँ पे सही है, ए सी और D is wrong one. Next one है thrombus that is carried in the blood stream. वो थ्रोम्बस जो ब्लड स्ट्रीम में कैरी होता है, मतलब ब्लड स्ट्रीम उसको लेके जाता है। हमने अभी बोला कि वो थ्रोम्बस अगर मोबाइल है तब उसको हम थ्रोम्बस नहीं कहते हैं। तीन बेसिक डिफरेंस याद रखिएगा आप। प्राइमरी प्लेटलेट प्लग बनता है, सेकेंडरी प्लेटलेट प्लग बनता है, फिब्रिन मैसवर्क जब बनता है तो ये जो बना है ये अगर सर्कुलेशन में है तो इसको थ्रोम्बस कहते हैं, और अपनी जगह है तब तक ये थ्रोम्बस है। जब ये अपनी जगह छोड़ देता है उसको हम एम्बोलस कहते हैं, और जब ये सर्कुलेशन से बाहर आ जाए तब हम इसको क्लोट कहते हैं। तो ये तीन अलग अलग नाम है। तो यहाँ पे वो थ्रोम्बस जो ब्लड स्ट्रीम के साथ में बहता है उसको हम एम्बोलस कहते हैं, थ्रोम्बस, प्लेटलेट और क्लोट। तो वो जो मोबाइल थ्रोम्बस होता है उसको हम क्या नाम देंगे, एम्बोलस। वो थ्रोम्बस जो मोबाइल हो जाता है उसको हम क्या नाम देते हैं, एम्बोलस। नेक्स्ट वन है what is the normal bleeding time value. Bleeding time value, the clotting time की वैल्यू हमने पढ़ी थी थ्योरेटिकल लेक्चर के अंदर, और थ्री टू एट मिनट हमने वहाँ पे बोला। Now here is the bleeding time value जो कि नॉर्मली कितना होता है, one to two minutes, two to nine, three to seven और एट टू नाइन मिनट्स। तो the normal bleeding time value is two to nine minutes, that is correct one. Normal bleeding time की वैल्यू क्या होती है, टू टू नाइन मिनट्स।
Normal bleeding time value BT. Next है which of the following initiate the coagulation cascade in vivo. Vivo के अंदर टेस्ट ट्यूब के अंदर जो कोएगुलेशन कैस्केड होता है दैट इज एक्सटेंसिक, तो उसका इनिशिएशन कौन करता है? तो हमने दोनों पाथवे पढ़े हैं कोएगुलेशन के, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक, और एक्सट्रिंसिक पाथवे का इनिशिएशन भी हमने वहाँ पे पढ़ा था, factor ten, tissue factor, factor twelve तो थ्रोम्बिन। तो हमने वहाँ पे पढ़ा टिश्यू फैक्टर्स जो होता है, टिश्यू थ्रोम्बोप्लास्टिन एक्टिवेटर जो होता है वो इनिशिएशन करता है एक्सट्रिंसिक क्लोटिंग मैकेनिज्म को। एंड वीवो के अंदर जो क्लोटिंग का कैस्केड या कोएगुलेशन या क्लोटिंग की मैकेनिज्म कंप्लीट होती है उसका एक्टिवेशन जो होता है वो टिश्यू फैक्टर के द्वारा किया जाता है। Next, which test evaluate extrinsic pathway. Extrinsic pathway को अगर इवेल्युएट करना है, इट इज नॉर्मल और एबनॉर्मल और समथिंग लाइक दैट, तो कौन सा टेस्ट वहां पे काम में लेंगे? फर्स्ट वन है पीटीआईएनआर, एपीटीटी, टीटी और बीटी। एक्सट्रिंसिक पाथवे का इवेल्युएशन हमेशा जो होता है वो प्रोथ्रोम्बिन टाइम और आईएनआर वैल्यू किया जाता है। तो यहाँ पे आंसर बनेगा ए, पीटीआईएनआर। तो पीटीआईएनआर यहाँ पे टेस्ट जो है एक्सट्रिंसिक पाथवे के रिलेशन में काम में लिया जाता है। तो ये कुछ एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन थे विद रैशनल, हमने इनको देखा है। That all from the clotting cascade, coagulation mechanism and clotting factor के बारे में ये था। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक जिम्मेदारी उठाए कि मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियो पहुंचाएं ताकि मैक्सिमम लोग जो है इस एमसीक्यू वीडियो का फायदा उठा सके। धन्यवाद।